तो इस आदमी ने बहुत कम समय में बहुत पैसा कमा लिया। फिर उन्होंने पूछया आपने इतना पैसा कैसे कमाया और इतने सफल कैसे हुए। तो एंडू कार्नगी ने बहुत ही साधारन बात कही। देखिए मैं अपने दिमाग को किसी चीज़ पर पांच मिनिट तक लग अगर आप ध्यान नहीं देते हैं तो क्या आप जान पाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ? नई, ऐसा जीवन के हर पहलू के साथ है, है ना? अगर आप ध्यान नहीं देते हैं तो आप ये नहीं जान पाएंगे कि आप क्या खा रहे हैं, सांस में क्या ले रहे हैं या क्या हो ज्यादा तर लोग फूलों की खुश्पू पर गौर नहीं करेंगे या कोई भी चीज वो बस चलते जाते हैं चटान की तरह या फिर कहें बैल की तरह क्योंकि वो आपको पता है स्टॉक मार्केट में बैल की पूजा होती है तो ये विकास की प्रक्रिया में पीछे जाना है अगर आप बैल या भालू की तरह चलें तो ये पीछे जाना है आप विक्सित होकर इंसान बने हैं इसमें लाखों साल लगे हैं अब आप पीछे नहीं जाना चाहते हैं इंसान होने का मतलब है इनसान की जो अनूखी चीज है, कि हम वही चीजें करते हैं, जो दूसरे जानवर करते हैं, बात पस इतनी है, कि जो कुछ जानवर कर सकते हैं, हम भी वही करते हैं, लेकिन हम उसे चेतना पूर्वक कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा फर्क है, और किसी चीजें को जागरुकता स करना नहीं आएगा अगर आप उन चीजों पर परियाप्त ध्यान नहीं देते, जो आप करते हैं या जो आप नहीं करते, खास कर वो चीजें जो आप नहीं करते, उनकी और आपका पूरा ध्यान होना चाहिए, वरना वे आपके अंदर घुश जाएंगी, तो ये ध्यान देने का धेर लगाना बन गया है। किसी भी दिमाग पर जितनी ज्यादा जानकारी आप लगाते हैं या कहें बच्पन से भरते हैं उसमें ध्यान देने के प्रती उतनी ही अरूची हो जाएगी। क्यूंकि कुछ भी जाने बिना जानकारी आपको एक जूटी भावना देती हैं कि आप कुछ जानते हैं। ये अभी एक फैशन बन गया है। आज अगर आपको एक डिनर पार्टी में आमंतरित किया गया है तो आप गूगल पर सौ करोड आकाश गंगाओं की जानकारी खोल लेते हैं। उन सभी को नंबर और नाम दे दिये गए हैं। ठीक हैं। वो 566BZ वो गैलक्सी उसके बारे में आपको कुछ जानकारी पता है। आपने गूगल पर खोजा है। ये दो वाक्य पढ़ लेते हैं और पार्टी में जाते हैं। जो भी आपसे बात करता है वे कहते हैं आप कैसे हैं। आप कहते हैं अरे क्या आप इस गैलक्सी के बारे में जानते हैं जो करोड़ों प्रकाश वर्ष दूर है जिसका नाम BB जो भी हो। आप उसके बारे में बात करते हैं। हर किसी को लगता है कि आप स्मार्ट हैं। पूरी दुनिया के साथ फिलहाल यही समस्या है। हम जानका जानकारी थोड़ी उपयोगी हो सकती है, लेकिन ये बुद्धी मता है, जो आपको किसी खास थिती से एक अनोखे तरीके से गुजरने में सक्षम बनाएगी, वैसे नहीं, जैसे कोई दूसरा कर रहा है। पहुँचने की शमता भी खो देते हैं, आप बस याददाश्ट में जानकारी फेंडते रहते हैं। एक सुन्दर वाक्या है, आपने एंड्रू कारनगी के बारे में सुना है। जब एंड्रू कारनगी ने अपना ओदेयम शुरू किया है, तो थोड़े ही समय में वो बहुत सफल हुए और उन्होंने बहुत पैसा कमाया। उस समय ठीक है, वो गूगल या फेस्बूक या ट्विटर का योग नहीं था, जहां लोग दो सालों में खरबपती बन जाते हैं। उन दिनों लोगों को निर्मान के लिए उद्योग वगारा लगाना होता था, ये और वो करना होता था, पैसा कमाना पड़ता था, जिसमें दश्यक या पीडियां लग जाती थी। तो इस आदमी ने बहुत कम समय में बहुत पैसा कमा लिया, लोगों को शक हुआ, अमेरिकी सरकार को शक हुआ कि वो कुछ गलत कर रहा है, तो उन्होंने जांच के लिए एक सेनेट कमीटी बनाई, और कारनगी से हर संभव सवाल पूछे और उन्हें बता चला कि उसके इंद्रित रख सकता हूँ, पांच मिनिट तक, क्या आप में से कोई ऐसा कर सकता है, सभी सेनेटर सोचने लगे, पांच मिनिट में क्या मुश्किल है, और उसने एक प्रयोग सेट अप किया, उन्होंने अपना ध्यान टिकाने की कोशिश की, वे कुछ सेकंड तक भी नहीं पाए, एक पल यहां, दूसरे पल वहां, ज्यादा तर इंसानों की यही दुर्दशा है, तो तब कारने की बोले, आपको अमेरिका का शासन नहीं चलाना चाहिए, तो इंसानी शमता, चित नाम की एक चीज होती है, यह अलग चीज है, देखिए अंग्रेजी भाषा में सिर मन का याददाश्ट वाला हिस्सा सबसे कम महत्व का है, यह चित्त है जो चेतना से जुड़ा होता है, और वही सबसे महत्वपूर्ण है, अगर आप अपने चित्त के लिए कोई आकार देते हैं, तो वो आकार हमेशा अभिव्यक्त होगा, क्यूंकि इसे जीवन निर्मान क की सामगरी से शक्ती मिरती है, जिसके लिए हम उचित शब्दों के आभाव में चेतना शब्द का इस्तिमाल कर रहे हैं, वो जो जीवन का आधार है, जब आपका मन उससे जुड़ जाता है, तो आपका मन जो आकार लेता है, देखिए मन एक बादल की तरह है, आप उसे जो आकार देते हैं, वो हमेशा दुनिया में अभी व्यक्त होगा, क्योंकि ये इसके पीछे जीवन निर्मान की उर्जा लगी है, तो यही मन का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है, ना कि याददाश्ट, याददाश्ट सिर्फ बहुत एक पहलूँ को संभालने के लिए महत कर रहा हो, ये ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक उदेयमी का जीवन एक उत्साहपूर्ण एडवेंचर बन जाए, जिसमें नई संभावने खोजने की उसकी प्रक्रिया, उसके अनुभव में सच्मुच नई संभावना बन जाए, बस एक आर्थिक संभावना ही नहीं और ये संभावना एक उदेयमी के जीवन में मौजूद है, कि वो अपने उदेयम को एक आध्यात्मिक संभावना और आध्यात्मिक विकास में बदल सकता है, या अपने अस्तित्व के विकास में, जिसे मुझे लगता है कि सभी को खोजना चाहिए, यही वज़ा है कि हम ए अपनी पूरी शमता से काम किया है अगर आप क्या आप जानते हैं कि स्कूलों में तीन टांगों वाली दोड़ नाम का एक खेल होता है हालांकि आपकी तीन टांगे होती हैं लेकिन आप धीरे भाग पाते हैं दो टांगों से आप तेज भागेंगे हैं न अगर आप सिर्फ संख्याओं को देखें तो तीन टांगों के साथ आपको ज्यादा कुशल होना चाहिए पर ऐसा नहीं है ज्यादा जानकारी के साथ ज्यादा जानकारी का मतलब है कि जो चीज आपकी नहीं है उसे आप अपनी यादाश्ट से जोड लेते हैं और उसके साथ अपनी पहचान बना लेते हैं आप जितना ज्यादा वैसा करते हैं आप उतने ही कम असरदार बन जाते हैं लेकिन फिलहाल हमारी शिक्षा की पूरी सोच जानकारी देना है और इंटरनेट भी है ये बस शेखी मारने के लिए हैं, और सबसे बढ़कर ये आपकी ध्यान देने की शमता को नश्ट कर देगा. क्यूंकि ध्यान देने का आधार ये है कि आपको एहसास है कि आप इस ब्रह्मान में एक कण को भी ठीक से नहीं जानते. आप एक परमानु को भी पूरी तरह से नहीं जानते. इसी वज़य से आप ध्यान दे सकते हैं. अगर आपको लगता है कि मैं ये जानता हूँ, तो आप ध्यान नहीं दे सकते जानकारी होने का घमंड ही आप में ध्यान देने की कमी पैदा कर सकता है